देखो दोस्तों, कुछ लोग मुझे बोल रहे थे कि भाई बॉलीवुड की कुछ अच्छी मूवीज़ 2022 की उसके बारे में कोई वीडियो बनाओ। तो देखो, मुझे वो चीज़ें पसंद नहीं है कि टॉप टेन मूवीज़ कौन सी थी, फ्लॉप टेन मूवीज़ कौन सी थी, ये कौन सी थी, वो कौन सी थी। ये वीडियो मेरा सिर्फ उस उस अकॉर्डिंग है, क्योंकि क्या होता है ना, कभी-कभी कुछ मूवीज़ ऐसी भी होती है जो ओटीटी पे आती है और कभी-कभी हमने वो देखी नहीं होती है, तो ये भी होता है कि वो थिएटर से बेटर तो वो भी मूवीज़ हो जाती है। तो कभी-कभी अच्छी मूवीज़ को हम मिस कर देते हैं। तो ज़रूरी है कि तो भी अगर मैं अंदाज़ा अगर बात करूँ मूवीज़ का, सिर्फ बॉलीवुड की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, के जी एफ और कंतारा को नहीं ला रहा हूँ बीच में, उनको भी मैं बाद में उसके बारे में भी बात करूँगा। तो देखो, इन या इस साल में जो लिस्ट देख रहा हूँ उस अकॉर्डिंग मैं बात करूँ, देखो मैं कौन सी मूवीज़ से मुझे उम्मीद थी उनके भी बारे में बात करूँगा। देखो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं, अंदाजे से मैं बोल रहा हूँ, झुंड मूवी से मुझे उतनी उम्मीद नहीं थी, वो फ्लॉप ही गई थी। थर्टी करोड़ का बजट था, चौदह करोड़ कमाए थे उसने, ओके, उस मूवी से। राधे श्याम का जो मूवी अगर बात करें, यहाँ पे मैं साउथ की भी लाऊंगा बीच बीच में। देखो यार, राधे श्याम मूवी से मुझे पहले से ही कोई उम्मीद नहीं थी, ट्रेलर से भी नहीं थी, मुझे पहले से ही बिलीव था कि वो मूवी ऐसी ही होगी जैसी वो थी, कोई ज़्यादा उम्मीद नहीं थी। गंगूबाई की बात करें तो 180 करोड़ में बनी थी, भारत में वो 130 करोड़ गई थी सिर्फ। उसको लोग हिट क्यों बोलते हैं मुझे समझ में नहीं आता है। इंडियन बॉक्स ऑफिस पे उसको फ्लॉप दिखाया गया है। हाँ, वर्ल्ड वाइड उसका कलेक्शन गया था 209 करोड़ या 210 करोड़, तो 180 करोड़ की मूवी 210 करोड़ जाती है तो ऑब्वियसली उसको हिट मिलेगा। लेकिन अगर मैं इंडियन डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस की बात करूँ तो उसको फ्लॉप का टैग मिला था, पर ओवरऑल उसको एवरेज या हीट का टैग मिला था। Thanks to Sanjay Leela Bhansali का कोई पैसा दे के मैजिक किया होगा तो मुझे पता नहीं। अटैक एक ऐसी मूवी जिससे मुझे थोड़ा सा बिलीव था और मुझे उसकी स्टोरी अच्छी लगी थी, उसका बैकग्राउंड म्यूज़िक भी अच्छा लगा था, लेकिन वो फ्लॉप गई थी। बच्चन पांडे पहले से ही बिलीव था ख़राब जाएगी। कश्मीर फाइल्स आउटस्टैंडिंग थी, रियलिस्टिक वे पे थी, मिर्ची लगने वालों तो को लगने दो, आई डोंट केयर, रियलिटी उन्होंने सामने लाई थी और वही सच्चाई है। तो उस पर कोई मतलब वो कोई दो बार देखने जैसी मूवी नहीं थी, एक बार मैंने देखी थी, अच्छी लगी थी मुझे। आ, बात करते हैं R R R was good, no doubt at all, बहुत अच्छी लगी थी। जर्सी शाहिद का काम बहुत अच्छा था, लेकिन मूवी फ्लॉप जानी ही थी, बिलीव था पहले से। हीरोपंती टू प्लीज़ यार नाम नहीं लेना मुझे, आ, <laughs> मतलब runway thirty four first half outstanding, second half घटिया, नहीं सच में घटिया था। वो कोर्ट सीन मुझे बहुत, मतलब मैं सच्चे दिल से बोलता हूँ, नींद आई थी, झूठ नहीं बोलूँगा। जयेश भाई जोरदार, सॉन्ग्स अच्छे थे, कुछ सॉन्ग सिर्फ वो एक्चुअली फायर क्रैकर, रणवीर का काम अच्छा था, लेकिन स्टोरी गांव की स्टोरी इस तरीके से दिखाना और गांव को आ, ऐसे टाइप के ख्याल होते हैं गांव वालों के, ये दिखाना, ये बॉलीवुड की एक शर्मनाक हरकत थी। के जी एफ टू की बात करें तो देखो यार के जी एफ़ टू में एक बात कहूँगा कि के जी एफ़ वन गुड था, अच्छी थी। के जी एफ़ टू पता नहीं भाई लोगों को कैसे पसंद आई। ठीक है, अच्छी थी, एक बार देखने लायक। धाकड़ नहीं करना, करनी इसके बारे में बात। आ, ओके भूल भुलैया टू आउटस्टैंडिंग मज़ा आया था यार मुझे। मुझे पता है बहुत से लोगों को नहीं भी आया होगा पसंद, पर यार अपनी अपनी चॉइस है। मुझे एक बार देखने लायक तो लगी थी। हाँ उसका अगर आप पहले भूल भुलैया से कंपेयर करने वाले हो तो प्लीज़ यार बख्श दो मुझे। मैं सिर्फ वह, और बाय द वे वो जो मूवी थी वो बिपाशा बासु की वो कौन सी मूवी थी आई थी यार, उसकी रीमेक थी वो, उसके जैसी ही थी वो, अलोन अलोन करके मूवी थी, भूल भुलैया टू उसका ही कॉपी थी। खैर जाने दो। आ, और बात कर लेते हैं कुछ मूवीज़ के जो लिस्ट है, मैं वो उसी के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ। देखो विक्रम फैंटास्टिक थी, मेजर अच्छी थी, एक बार देखने लायक थी। अनेक थर्ड क्लास मूवी थी। आ, अब आप बोलोगे थर्ड क्लास की क्योंकि बहुत चीप प्रोपेगेंडा यूज़ किया था उन्होंने एंटी इंडिया का। सेवन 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 चार्ली क्या की बात करें तो गुड, एक बार देखने लायक थी। जनहित में जारी मुझे तो अच्छी लगी थी, मूवी डिज़ास्टर गई। निकम्मा नाम भी नहीं लेना मुझे। विक्रम के बारे में बात कर ली। पृथ्वीराज स्टोरी भी अच्छी नहीं थी और जिस तरीके से बनाई थी बैड। खुदा हाफिज़ नहीं, राष्ट्र कवच हो <laughs> नहीं बात करनी। खुदा हाफिज़ टू एक अच्छी मूवी लेकिन अनसक्सेसफुल। शाबाश मिथु, कोई शाबाशी नहीं मिलेगी। Hit the hit the first कैसे यार, कॉपी पेस्ट, और वो भी बहुत चीप उन्होंने जो क्लाइमैक्स कर दिया था, बहुत घटिया क्लाइमैक्स था वो। उन्होंने वो गे लेस्बियन वाले को प्रोपोगंडे को उन्होंने बॉलीवुड वेरी चीप यार। जुग जुग जियो एक लकी मूवी बोलनी पड़ेगी। 105 करोड़ का बजट था, भारत में 85 करोड़ कमाए तो भी लोगों ने हिट दे दिया उसको। आ, करण जौहर ने हिट दे दिया, पता नहीं कैसे, लेकिन दे दिया भाई। वर्ल्ड वाइड 140 गई थी ना क्योंकि, तो उस अकॉर्डिंग डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस ने तो फ्लॉप दिया है, लेकिन उस अकॉर्डिंग इंडियन बॉक्स ऑफिस ने ओवरऑल तो इसको हिट दिया है, लेकिन तो हिट मानना पड़ेगा। पर स्टोरी मुझे नहीं पसंद आई थी। रॉकेटरी मुझे अच्छी लगी थी, एक बार देखने लायक, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा लेंदी लगी थी, उस मूवी की लेंथ बहुत ज़्यादा थी। गुड लक जेरी है नहीं, ये तो भाई ओटीटी वाली है, उसके बारे में कुछ नहीं बात करनी, शायद कॉपी पेस्ट थी मैंने सुना है। शमशेरा नहीं करनी भाई बात, बख्श दो। विक्रांत रोना वॉज गुड, एक बार देखने लायक थी। एक विलन रिटर्न्स मुझे तो पसंद आई थी, लोगों को नहीं आई। सीतारामम वॉज गुड, एक वीर ज़रा जैसी मूवी लगी थी मुझे। दोबारा नहीं देखनी भाई, सोचना भी नहीं दोबारा। तापसी प्लीज़ रिटायर्ड हो जाओ। रक्षाबंधन अच्छी थी लेकिन फ्लॉप गई। लाल सिंह चड्ढा बोरिंग वर्स थी। कार्तिकेय टू वॉज आउटस्टैंडिंग।
लाइगर नहीं यार <laughs> मतलब नहीं करनी बात। कठपुतली कॉपी पेस्ट अगर बात करें तो धोखा राउंड द कॉर्नर कुछ भी बनाया था। आ, और टेररिस्ट को उन्होंने सिंपति दी थी। चुप की बात करूँ तो चुप ठीक था ठीक ठाक थी यार बहुत ज़्यादा उसका आ, ये किया था कि बहुत अच्छी ये है। ब्रह्मास्त्र 410 करोड़ के <laughs> बजट में बनी थी वर्ल्ड वाइड 425 करोड़ किया था इसने इसको हीट का टैग मिला था। मूवी ठीक ठीक थी एक बार देखने लायक थी वीएफएक्स अच्छे थे। आ, स्टोरी एवरेज थी यार मतलब ठीक है चलो एक बार तो आप एंजॉय कर सकते हो। विक्रम वेधा कॉपी पेस्ट ऋतिक का काम अच्छा था लेकिन कॉपी पेस्ट है। गुड बाय घटिया मूवी थी। आ, विक्रम वेधा के बारे में बात कर ली। P S one good no doubt. Doctor G was one time watch double XL worst worse than Sonakshi actually. Thank God not good यार। मिली अच्छा अटेम्प्ट था जानवी का लेकिन क्या बोलूँ मैं? आ, अच्छा काम था यार उसका उसको क्रिटिसिज्म मिलता है लेकिन ठीक काम था। Phone Bhoot was boring movie यार। यशोदा अच्छी थी। आ, बात करें Kantara wow I mean just मतलब मुझे बहुत पसंद आई थी। राम सेतु मुझे बहुत अच्छी लगी लोगों को नहीं लगी तो मुझे पता नहीं उसका कुछ। फैंटास्टिक मेरे लिए तो। ऊंचाई वन टाइम वॉच थी। फ्रेडी ऑनलाइन थी। मुझे एवरेज लगी बहुत लोगों ने बहुत ज़्यादा ही तारीफ़ कर दी इस मूवी की। Action hero was boring. Salaam Venky was flop but ठीक ठाक मूवी थी। India lockdown was good. OTT पे आई थी दोस्तों, मैं ज़रूर सजेस्ट करूँगा, ज़रूर देखिए एक बार। अच्छी मधुर भंडारकर का बहुत अच्छा अटेम्प्ट था वो। भेड़िया वॉज गुड, एक बार देखने लायक थी, बहुत ज़्यादा उसकी कोई स्त्री से कंपेयर ना करो। Drishyam 2 वाव, पहले तो भाई सैल्यूट। और एक बात, गोविंदा नाम मेरा आपको दोस्तों ये लगेगा यार, मुझे सच में बहुत पसंद आई ये मूवी। मुझे पता नहीं बाकियों को आई या नहीं, मुझे तो बहुत पसंद आई। Avatar two good, great, outstanding, fantabulous, मज़ा आया था। जो अवतार के फ़ैन है उनको समझ आएगा मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। पर as compare to Avatar one it was like part one की बात अलग थी, पर हाँ पार्ट टू भी लेंदी था। वो समुंदर वाले वी एफ एक्स वगैरह मुझे बहुत बढ़िया लगे। एक्चुअली ऐसा लग रहा था कि हम समुंदर में ही है। और सर्कस वॉज बैड। सर्कस एक मैं एक बात बोलता हूँ, सर्कस में सबसे इरिटेटिंग क्या था पता है? सर्कस इतनी इरिटेटिंग नहीं होती थी। वो जो मुरली शर्मा का काम है ना, वो कैमरा इधर लाओ एंड ऑल, बहुत पुअर था। बार बार वो सिंघम की कॉपी करना, नहीं यार, हर मूवी में वो जोक्स बंद करो, वो सिंघम वाले मिस्टर रोहित शेट्टी।
जाने दो भाई, वो नहीं करना। तो भाई बाय द वे अगर आप मुझसे पूछोगे भाई इन सब में आपको कौन सी मूवीज़ पसंद है तो मुझे याद करना पड़ेगा वापस से। देखो कौन सी मूवीज़ में मूवीज़ ने मुझे डिसअपॉइंट नहीं किया तो वो थी Drishyam two. Okay, rank one मैं उसको दूंगा अगर देना ही है तो। अच्छा देखो, अगर नहीं चलो यार, यहाँ पे अगर साउथ को भी लाना है ना तो पांच ही मूवी चूज़ कर देता हूँ मैं। फिर थोड़ा सा गुस्सा भी आ सकता है लोगों को, दृश्यम वालों को। ओके, मुझे पर्सनली पसंद आई कांतारा। ओके, मैं मेरे बोल रहा हूँ, पाँच नहीं दस ले लेते हैं हम। ओके, तो एक नंबर पे शायद मैं कांतारा को दे सकता हूँ। दो नंबर को आ, अगर मैं पकड़ लूँ तो मैं आर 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 को दूंगा। मैं देखो जो मेरे पर्सनल जो फेवरेट्स है वो बात करूँगा मैं। तीसरी बात करूँ तो मैं आ, राम सेतु को दूंगा। फोर्थ Drishyam2, आ, थोड़ा सा गड़बड़ भी हो सकता है। पाँच पे द कश्मीर फाइल्स को रखूँगा मैं। विक्रम, एक्चुअली विक्रम को इतना नीचे नहीं डाल सकता मैं, पाँच पे रखूँगा मैं विक्रम को, छः पे द कश्मीर फाइल्स, सात आठ नौ दस कोई तो एडजस्ट करने पड़ेंगे यार। रक्षाबंधन को मैंने ऊपर रखना चाहिए था, लेकिन चलो देखो सात नंबर पे रक्षाबंधन। और मैं ये देखो, आप ये मत समझना कि वन टू टेन है, जो दस मूवीज़ मुझे पसंद है ऐसा पकड़ लो, किसी का किसी से कंपेयर नहीं करेंगे कि कौन सी दस मूवीज़ ने मुझे इम्प्रेस किया। ओके, तो भाई देखो अब लास्ट, अब ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा, डोंट वरी, मुझे सिर्फ आ, उस अकॉर्डिंग ही बात करनी है। आ, देखो टॉप टेन बताना है ना, ये नहीं कि भाई एक दो तीन चार, मैं रैंकिंग नहीं दे रहा हूँ। ओके, मैंने छः सात बता दिए, अब उस अकॉर्डिंग मुझे एक बार लिस्ट चेक करने दो। गोविंदा नाम मेरा को भूल नहीं सकता मैं, वो मैं उसको पकड़ लूँगा। और जस्ट मिनट, अगर सिर्फ दो ही चूज़ करने हैं तो मुझे भेड़िया लेना है या नहीं वो भी देखना पड़ेगा। जस्ट मिनट यार, कोई अच्छी मूवी मिस ना हो जाए। आ, मैं एक विलन रिटर्न्स को नहीं लूँगा यार, आ, सोच रहा था। देखो भूल भुलैया टू को भी वो हिट हुई है तो, लेकिन मैं उसको टॉप टेन में ना रखूँ यार, मैं मतलब मेरी चॉइस है तो नहीं रखना चाहूँगा मैं। जस्ट मिनट गाइस, तो ठीक है, मैं विक्रम वेधा को भी यार वो कॉपी पेस्ट थी, उसको मैं नहीं ले सकता। ठीक है, अब सिर्फ दो बचे हैं तो उस अकॉर्डिंग अगर एडजस्ट ही करना है तो मैं आपको जस्ट मिनट हाँ गाइस, तो भी चलो एक भेड़िया है। आ, भेड़िया ने एटलीस्ट मुझे निराश तो नहीं किया था, नाराज़ नहीं किया था। और एक बचती है तो यार मैं किसको डाल दूँ। चलो थोड़ा सा बॉलीवुड को भी हम नहीं यार, बॉलीवुड को नहीं दे सकते, नहीं सीतारामम भी है लेकिन नहीं रखूँगा। चलो मैं बॉलीवुड वाले जो लोग मुझे बोलते हैं ना मैं बॉलीवुड से हेट करता हूँ, नहीं करता हूँ। चलो बॉलीवुड वालों तुमको मौका दे देता हूँ मैं, चलो रख द, रख रहा हूँ मैं वहाँ पे ब्रह्मास्त्र। हाँ चलो ठीक है, ब्रह्मास्त्र को भाव दे दिया मैंने, बस अब मत बोलना एंटी एंटी बॉलीवुड की बातें करता हूँ मैं, मैंने भाव दे दिया उतना। तो भाई ये मेरे कुछ टॉप टेन नहीं बोल सकते इसको, कोई दस पसंदीदा पसंद करने हैं तो देख लो भाई, सेवन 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 चार्ली से भी पहले, विक्रांत रोना से भी पहले मैंने ब्रह्मास्त्र को भाव दिया है। अब ये मत बोलना साउथ की साइड लेता हूँ एंड ऑल। के जी एफ को मैंने टॉप टेन में रखा ही नहीं है, मेरी चॉइस है, मुझे पसंद ही नहीं है उतनी। तो भाई ये हो गए दस। और सोचा यार आप लोगों से शेयर करूँ ये बातें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। Thank you.